नमस्कार मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं RPS समाचार आए शुरुआत करते हैं आज की खास ख़बर से उन्नाओं में गंगा के बरते जलिस्तर से ग्रामीरों में दहचत गंगा के जलिस्तर में लगातार ब्रधी हो रही है जिससे तलहटी के गाओं में बार की सिती बन रही है बार से निपटने के लिए प्रशासनिक तैयारिया अभी देखने को नहीं मिल सकी है गंगा के बड़े जलिस्तर से तलहटी छेत्र में फसलें जलमगन हो चुकी है अब बाड का पानी गाओं के मुहाने तक पहुत गया है बांगर मोग के नया पुर्वा, मरहन पुर्वा, कुशल पुर्वा व भिकार पुर्वा, पतैपुर 84 का गदन पुर, अहार गाओं पूरी तरह से बाड के पानी से घिर चुके हैं किरारे के खैरुद्दीन पुर की सरकारी गोशाला भी बाड के पानी से घिर गई है अटवा, सेतुवाही, खैरुद्दीन पुर, अलोला पुर, बगिया, गहर पुर्वा व भगवंत पुर्वा आजी गाओं के मुहाने तक बाड का पानी पहुँच चुका है कट्री छेत्र के खैतों में पानी भरने से ग्रामीर पानी के बीच घुजर कर किसी तरह खेत पर पहुँच कर काम निप्टा रहे है बाड का क्रम बना रहा तो कुछ दिनों में छेत्र में बाड का विक्राल रूप देखने को मिल सकता है गाओ के बढ़ते जलिस्तर से किनारे बसे गाओ के लोगों में धहशत बंती दिख रही है ग्रामीर इलाकों में बार से निपटने के लिए प्रशासन की तैयारियां अभी तक दिखने को नहीं मिल रही है रिपोर्ट RPS समाचार खबरों में अब तक लिए बस इतना ही फिर हो गई आपसे मुलाकात कुछ ऐसी बड़ी खबरों के साथ तब तक लिए नमस्कार और देख तेरे RPS समाचार